नवश्कार दोस्तों तो कैसे हैं आप मैं संजय गुपता दोस्तों इस वीडियो के मादे हमसे एक बहुत अची बात आपसे शेयर करने जा रहा हूँ पूरा ज़रूर सुनियेगा दोस्तों वैसे आजकल तो हम अपने बच्चों को बहुत प्यार करते हैं, बहुत मानते हैं लेकिन एक छोटी सी बच्ची का एक जवाब उसकी मा की आवाज को खामोश कर गया एक प्यारी सी बच्ची जो कि अपने मा के साथ अपने कमरे में ही थी उसने मा से एक बहुत सुन्दर बात रखी उसने कहा मा अपने हाँ जो नौकरानी रहती है क्या तुम उसके पास पैसों से भरा हुआ बैग रखके तुम बाहर जा सकती हो गुमने तब उसकी मा ने सोचा कि अखरी ऐसा क्यों पूछ रही है और सुचते हुए जवाब दिया नहीं बेटा ऐसा हम कैसे कर सकते हैं हम रुपियों से भरा बैग और अपनी नौकरानी के हवाले कैसे हम छोड़ के बाहर जा सकते हैं बिलकुल नहीं जाएंगे तब उस बचची ने दूसरा जवाब जो किया उसे सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे उस मासूम से छोटी सी प्यारी सी बचची ने अपनी मा से जब दूसरा सवाल किया तो माँ खामोश रह गई जब उसने यह कहा उस बच्ची ने अपने मा से कि जब आप रुपियों से भरा हुआ बैग अपने नौकरानी के हवाले छोड़ कर नहीं जा सकती हो तो आप मुझे छोड़ कर क्यों चले जाती हो नौकरानी के पास यह जो सवाल इस बच्ची ने किया था उस मा के दिमाग में थोड़ा सा चोड़ पहुँचा गया वह मा सोचने में मजबूर हो गई कि यार बात तो सच है कि हम अपने बच्चों को किसी के हवाले छोड़ कर चले जाते हैं अलब सच्चा ही क्या है हम रोपेओं से ज़्यादा प्यार करते हैं या फिर अपने बच्चों से प्यार करते हैं खैर आपका क्या मानना है हलाकि सब अपने बच्चे से बहुत प्यार करते हैं लेकिन सोचने पर तो उस मासूम सी बच्ची ने अपने मा को मजबूर कर दिय यह एक छोटी सी मारमी कहानी आपको कैसे लगी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो के लिए एक लाइक, कॉमेंट और शेर और कौन सी जगे से आप उमरा ये वीडियो देख रहे हैं हिंदुस्तान के जिस जगे से आप हमरा ये वीडियो देख रहे है values के comment में जरूर बताएगेगा ताकि हमें भी ये पता चल सके कि आप कहां-कहांसे किसकी जगे से हमारे चाहने वाले हैं मिलते हैं उगले वीडियो में तुब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया